वेलकम टू माई चैनल मल्टिपल मंत्रा में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है जैसे कि सभी जानते हैं कि सोमवती अमावस आने को है और सोमवती अमावस के दिन हमें क्या करना चाहिए कैसी पूजा करना चाहिए किस दिन को है क्या उसके सुम महुरत है उन सब के बारे म आज मैं अपने इस वीडियो में वो सब मैं शेयर कर रहे हूं जैसे कि सबी जानते हैं कि हर मा के कृष्ण प्रक्ष की आखरी तारीक को अमवश्या आती है और चैत मा की अमवश्या इस बार 2021 की 12 अप्रेल को दिन सोमवार के दिन है इसलिए इसे सोमवतिया मवश्या कहा जा रहा है और एक विसेज बात यह भी है कि 2021 में केवल एक ही सोमवतिया मवश्या पड़ रही है इस दिन दान का बहुत महत्व है मानता है कि इस दिन दान करने से व्यक्ति के घर में सुख सांती और खुशहाली आती है मतलब आज के दिन हमें दान करना चाहिए और दान करने से मन को शांती भी बहुत मिलती है तो अब हम जान लेते हैं कि सोमबती अमावश्या किस तारीक को पढ़ रही है इसका शुब महुरत क्या है तो सोमबती इसका सिर्फ दो फेज़्व है बहुत कम समय के लिए है तो इसले हमें इस बार सोमबती अमावश्या की पूझा सुबह जल्दी करनी आप सोमबती अम वश्या के दिन सोमबती मौश्या की पूझा क्यो sources remain और सोम्भतीय मावश्या की दिन हमें किया चाहिए ? यह जान लेते हैं..! उसकी उपाई किया थे आ? आमावश्या के दिन हमें एस्वाक्षय कपड़़े पहन कर पूजा करना चाहिए, इस दिन मनगें को शान रखना, चाहिए कि पहले लोग नदी में इस्नान किया करते थे और अगर मौन होकर इस्नान किया जाए मतलब मौन हो रहकर अगर हम इस्नान करेंगे तो एक हजार गौदान के बराबर फल मिलता है यानि कोशिश करें कि जब हम इस्नान करें नदियों में नहाना तो पॉसिबल नहीं होता है ले पूझा पूझा से पीपल पे भगवान विष्नु की पूझा करने चाहिए था उनकी 108 प्रदिक्षडा लगानी चाहिए जो फेरी लगाते हैं और नमम्ब्री Mate 108 लगानी चाहिए यसे 108 लगानी चाहिए आप कुछ भी चीज खाली मत लगाए उसमें आप कुछ कुछ भी समान ले सकते कुछ भी चीज ले सकते खानी के चीज ले सकते या किसी को कुछ देना चाहिए आपके मन में जो है कि आपको किसी को दान करना है तो वह चीज आप ले लिजे चाहिए वह फल हो या वह मिठाई हो या वह कपड़े हो या वह कुछ भी हो है ना तो वह आ हम दान भी हो जाता है और हमारी पूजा भी हो जाती है तो इसलिए 108 प्रदिक्ष्णा करिए और कहा जाता है कि 108 परिक्रमा लगाने से संतान निरोगी और चिरंजीवी रहती है इसलिए हमें सुम्वतिया मावश्या के दिन परिक्रमा अवश्य लगाने चाहिए अच्छा और सोम्वतिय मावस के दिन सुहाग ने अपने पती की लंबी आयों के लिए भी ब्रत रखती है और पीपल की हुजा करती है इसके बाद धान पान और खड़ी हल्दी को मिलाकर उसे विधी विधान पूर्वक तुलसी पर अर्पित करती है आज के दिन तुलसी का भी बहुत महत है अगर आपके पास पीपल नहीं है तो आप तुलसी की भी प्रदिक्षना कर सकते हैं एक 108 प्रदिक्षन आप तुलसी की भी कर लीजे, अगर पीपल है तो भी अच्छा है और अगर पीपल नहीं है तो तुलसी की भी हम प्रदिक्षन कर सकते हैं, ठीक है, तो ये रही सोमबती अमावश्या की पूजन विदी और इसका मुहूरत, इसलिए आप सभी सोमबती अमा काम ना पूर्ण करें, बोलिए शोमबती माता की, जैए!